तो हमने एक्सपेंसेस का मतलब समझ लिया था। कुछ बच्चे बोल रहे थे सर वो बिल्स ऑफ एक्सचेंज में बिल रिसीवेबल बिल्स पेबल में थोड़ी सी प्रॉब्लम थी, तो मैंने कहा चलिए टेकअप कर लेंगे फिर से एक बार एग्जाम्पल। ध्यान से सुनिए बच्चों, ध्यान से। ये कागज के टुकड़े नजर आ रहे हैं। मैंने अपने कस्टमर को सामान उधार में बेचा। आई रिपीट चिल्ड्रन, एक कस्टमर को सामान उधार में बेचा और मेरे को उस पर भरोसा नहीं था क्योंकि शक्ल से देखने में चोर लग रहा था और यहाँ लिखा भी था सी एच ओ आर, समझ में आ गया। तो मैंने उससे कहा भाई ये कागज का टुकड़ा तुम मेरे को साइन करके दे दो। उसने साइन किया और मैंने रख लिया। अब ये कागज का टुकड़ा हमारे उसके बीच का एक अग्रीमेंट है where he has promise to pay and I will get the money. तो वो जो मेरा डेटर था, आई रिपीट चिल्ड्रन, वो जो मेरा डेटर था वो डेटर बेसिकली अब इस कागज के टुकड़े से रिप्रेजेंट किया जा रहा है। किससे? इस कागज के टुकड़े से। तो ये कागज का टुकड़ा है बिल ऑफ एक्सचेंज। वो इंसान इस कागज के टुकड़े को बिल्स पेबल बोलेगा बिकॉज उसने पैसे देने हैं, और मैं इस कागज के टुकड़े को बिल्स रिसीवेबल बोलूँगा क्योंकि मेरे को पैसे मिलने हैं। इस लेने क्या मेरे को वसूली बोलूँगा, कॉलर पकड़ लूँ, पैसा दे। तो ये कागज का टुकड़ा जेनरिकली बिल्स ऑफ एक्सचेंज बोला जाता है। One who has to pay money, वो इस कागज को क्या बोलेगा? बिल्स पेबल। एल्स वो मेरे को क्या बोलता? क्रेडिटर। क्या बोलता? क्रेडिटर। मैं इस कागज के टुकड़े को क्या बोलूँगा? बिल्स रिसीवेबल। और उसको मैं क्या बोलता? डेटर। तो डेटर मतलब जिसको मुंह जबानी उधार दिया, और बिल रिसीवेबल मतलब जिसको लिख के उधार दिया। तो बिल रिसीवेबल और डेटर प्रैक्टिकली एक ही चीज होता है बच्चों। आई रिपीट, बिल रिसीवेबल और डेटर प्रैक्टिकली एक ही चीज होता है। समझे इस बात को कि नहीं समझे? अंडरस्टूड? चलिए, और कोई क्वेरी किसी की भाई? चलिए, तो एक्सपेंस का मतलब समझ में आ गया था, तो एक बार रिवाइज कर लेते हैं दो मिनट के अंदर। मेरा टेलीफोन बिल जो है बच्चों वो आ गया टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज। क्यों आ गया टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज? क्यों आ गया टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज? हमने यूटिलाइज किया, हमने यूज किया। Cost of short term benefit. Again अगर मैंने एक फूटी कौड़ी भी टेलीफोन डिपार्टमेंट को नहीं दी, स्टिल मेरा एक्सपेंस कितना होगा बच्चों? ट्वेंटी नाइन हंड्रेड। अगर पूरा ट्वेंटी नाइन हंड्रेड मुंह पे मार दिया तब भी मेरा खर्चा कितना होगा?
Nine.
ट्वेंटी नाइन हंड्रेड। अगर टू थाउजेंड पे किया तब भी मेरा एक्सपेंस कितना होगा? ट्वेंटी नाइन हंड्रेड। अगर थ्री थाउजेंड पे किया तब भी मेरा एक्सपेंस कितना होगा? टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड। सर समझ गए, ठाकुर बनना है सर, कुछ भी हो जाए हमें वही बोलना है बस। Is that clear? Is that clear? एक बार मेरे को एक स्टूडेंट ने कहा सर आपको इस संडे कॉफी पे इनवाइट किया गया है। मैंने कहा चलो भैया, सत्तर रुपए की दो कॉफी ली, तो टोटल कॉफी कितने की हो गई?
140। वो कॉफी पी लिया, मैं भी कॉफी पी लिया, थोड़ी देर बातचीत करते रहे, कह रहा सर हम एक मिनट में आ रहे हैं, गायब हो गया, आया ही नहीं। वो तो अच्छा था मैं साबुन घर से लेके गया था तो मैंने बर्तन धो दिए वहाँ पे, बट वो रेस्टोरेंट वाला कह रहा हमको तो पैसा चाहिए साफ बात। तो मैंने कहा भाई अभी मेरे पास पैसा नहीं है, गरीब आदमी को वैसे ही बेवकूफ बनाया गया है, बुलाया गया था, इन्विटेशन है, भाग गया कॉफी पी के, कोई बात नहीं। तो इन that case children payment अभी तो हमने किया ही नहीं है। कितना पेमेंट हुआ? जीरो, बट एक्सपेंस कितना है? 140। हम कह रहे हैं कि भाई एक काम करो, दो रुपए ले लो, बाकी बाद में दे देंगे। कह रहा है ठीक है भैया, गरीब आदमी है, इतना ही दे दो। Still expenses how much? 140। हमने कहा अच्छा ठीक है ले लो 140 रुपए, कोई बात नहीं। Still expenses how much children? 140। अब गुस्सा आ गया, तो इन that case मुँह पे 200 रुपए मार के आए और बोला 60 वापस दे देना। Still children expenses how much? समझ में आया कि नहीं आया? तो कुछ भी हो जाए, एक्सपेंस की डेफिनेशन होती है cost of short term benefit derive, payment से कोई लेना देना नहीं है। समझ गए इस बात को? चलिए लॉस के बच्चों दो एग्जाम्पल्स हैं। एक शॉपकीपर था, उसने 95,000 रुपीस के गुड्स 35,000 रुपीस में बेच दिए। तो मैथ्स का सेलिंग प्राइस कॉमर्स की भाषा में क्या बोला जाता है बच्चों? रेवेन्यू, या इसका एक और नाम है सेल्स। और मैथ्स का so called cost price commerce की भाषा में क्या बोला जाता है? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड या एक्सपेंसेस। तो आपने 1,20,000 के टोटल गुड्स खरीदे, did we sell all children? क्या सब बेच दिए? नो, I repeat, सब नहीं बेचे। उसमें से कितने के बेच दिए? 95,000 के। कितने में बेच दिए? 35,000 में। तो जितना कॉस्ट प्राइस आप कम रियलाइज करेंगे, that is what your children loss. ये बात समझ में आ गई? ये बच्चों एक मीनिंग है, एक मैं लिख रहा हूँ, आप लिख लीजिए। एनी कॉस्ट that is, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, मैंने लिखा है बच्चों any cost that is incurred या any cost that is spent. Incurred लिखा है कि स्पेंट लिखा है? इनकर्ड। सर दोनों में फर्क क्या होता है? स्पेंट वर्ड का मतलब होगा आपने पैसे दिए हैं, आपने पैसे दिए हैं, ऐसा नहीं है। मैंने 2 लाख रुपए का रॉ मटेरियल लेदर आपकी फैक्ट्री से खरीदा, किस लिए? एग्जाम आने वाला है, सोचा बेल्ट बनवा दूँ, रिजल्ट के बाद इसकी सेल बढ़ जाएगी। Is that clear? तो इस लेदर का पेमेंट मेरे को आपको करना है, बट अभी मैंने पेमेंट किया नहीं है। तो it's a cash purchase और अ क्रेडिट परचेज? Credit purchase. तो amount is not paid, amount is not paid, it is only incurred.
but its benefit is not derived. आग लग गई सर इस पूरे रॉ मटेरियल में। कैसे आग लग गई सर? रॉ मटेरियल रखा था, सर्किट छोटा हो गया, आग लग गई। सर्किट छोटा हो गया मतलब शॉर्ट सर्किट हो गया, आग लग गई। अंडरस्टूड दिस एवरीबॉडी? तो आपके गोडाउन में भगवान ना करे ऐसा हो, आपके दुश्मन के गोडाउन में भगवान करे ऐसा ही हो। रॉ मटेरियल रखा था, समझ में आ गया, और शॉर्ट सर्किट से आग लग गई, पैसा तो देना पड़ेगा सप्लायर को, बट क्या आप इस लेदर से फिनिश गुड्स बना पाएँगे? नो। तो ultimately you suffered a loss. I repeat children, ultimately you suffered a loss. तो लॉस के बच्चों दो मीनिंग्स होते हैं। कॉस्ट प्राइस का सेलिंग प्राइस से ज्यादा होना, excess of cost price over selling price is called as what? Loss. कोई भी ऐसी कॉस्ट, कोई भी ऐसा इवेंट जिसके लिए आपने सोचा तो था बट वो कभी मटेरियलाइज हुआ ही नहीं, इज दैट अंडरस्टूड? तो मैंने सौ रुपए अपने कस्टमर को उधार दिया था। सर क्यों दिया था? उसकी बीवी उसको चप्पल से खूब मार रही थी, तो कह रहा है सौ रुपए में एक प्लेट खरीद लेंगे बचने के लिए। समझ में आ गया, मैंने दे दिया। और बीवी ने उसको इतना मारा, इतना मारा, इतना मारा, मर गया बेचारा। और बीवी बहुत खुश हुई उसकी, चलो खाना कम बनाना पड़ेगा, मेरा तो पैसा चला गया ना बच्चों, it's my life, it's my loss basically. समझ में आ गया? आपको किसी ने बोल दिया आना देवी मैया का जागरण है और बाद में भंडारा भी है, पुलिस वालों ने भंडारा कैंसिल कर दिया, आपको ये बात पता नहीं थी, आप स्पेशली नया कपड़ा खरीद के गए थे, नया जूता पहन के गए थे कि भंडारा खाएँगे, अंदर गए तो भंडारा नहीं, बाहर आए तो चप्पल चोरी। क्या हो गया बच्चों? लॉस। समझ में आई बात कि नहीं आई बात? पक्का? क्लास के लिए कुछ बच्चे आ रहे थे, रास्ते में लड़ भिड़ गए किसी से, चोट लग गई, इट्स अ लॉस। क्यों लॉस हो गया? टाइम पे फीस नहीं दी थी, होमवर्क नहीं कंप्लीट किया था। समझ में आ गई बात? मम्मी ने कहा बेटा फूफा जी और बुआ जी आ रहे हैं तो शाम को डिनर उनका हमारे घर पे ही है। आपने बढ़िया टेबल मैट वैट बिछा के खाना वाना टन बनवा दिया, हींग वींग भी थोड़ी महँगी वाली डलवा दी थी, चावल भी थोड़े पड़ोस से चुरा के लाए थे, महँगे वाले बनाए थे। फूफा जी बुआ जी आए भी, खाना भी खा के गए। आपको लगा इक्कीस सौ से कम का लिफाफा तो नहीं देंगे, एक सौ एक रुपए का लिफाफा दे गए हैं। दैट इज अगेन नहीं बच्चों, ये लॉस नहीं होता है। एक सौ एक तो मिला, क्या आपने दो हजार खर्च किया था? हाँ, अगर आप इतने दलिद्रापे पे उतर आए, सर छह सौ लगा था खाने बनने में, सौ उन्होंने दिया है तो पांच सौ का लॉस। इतनी गिरी हुई अगर सोच है आपकी तो सही में लॉस होगा। समझ गए कि नहीं समझ गए? मैंने काफी साल पहले एक नई कार खरीदी, तो वो शोरूम वालों ने वो चॉकलेट नहीं होती महँगी वाली रईसों की, फेरेरो रोशे, वो दे दी। मैंने कहा पैसा लेस कर दो गाड़ी के बिल में। यार सर इतनी बढ़िया चॉकलेट में घर वालों खाने की आदत पड़ जाएगी, बार बार यही मांगेंगे।
अगेन उसने मानी नहीं मेरी बात। तो लॉस का मतलब समझ में आ गया बच्चों? पक्का? कंफर्म? कोई भी ऐसी कॉस्ट जो आपने खर्च तो की बट आपको इससे कोई कॉरेस्पॉन्डिंग बेनिफिट नहीं मिला, तो इट्स अ लॉस। कस्टमर पैसे लेके भाग गया, गोडाउन में आग लग गई, या अली बाबा चालीस चोर, या एक्सीडेंट हो गया। समझ में आया? कुछ बच्चे सोचते हैं टीचर्स के बारे में, या डेली चले आ रहे हैं, इनका एक्सीडेंट भी नहीं हो रहा, लात भी नहीं टूट रही इनकी। समझ में आया कि नहीं आया? तो लॉस शब्द का मीनिंग क्लियर हो गया। चलिए, हाँ बोलिए बोलिए।
सर जैसे कि हम लोग प्राइसेस रिड्यूस करते हैं प्रोडक्ट्स की, उससे लॉस।
वेरी गुड वेरी गुड। चलिए भाई, गर्व जी का एक प्रश्न है कि हमने कमोडिटी खरीदी थी पच्चीस रुपए की, हमारी परचेज प्राइस थी। जनरली हम इसे बेचा करते थे फोर्टी में, बट मार्केट में क्योंकि रिसेशन चल रहा है, कस्टमर सारे के सारे भूत प्रेत चुड़ैल बन गए, नजर ही नहीं आ रहे हैं, पता नहीं मनुष्य कहाँ मर गए हैं जाके। सोचा कि प्राइस रिड्यूस करें, शायद कस्टमर आने लग जाएगा, और आने लग गए। तो अब हमारा प्रॉफिट कितना हो रहा है? सिर्फ पांच रुपए। और पहले सोचा था कि ट्वेंटी फाइव का कितने में चिपकाएँगे कस्टमर को, चालीस में, तो फिफ्टीन का प्रॉफिट सोचा था, बट हुआ बच्चों सिर्फ फाइव का। तो कुछ ज्ञानी लोग कहना चाह रहे हैं, सर ये जो दस रुपए का डिफरेंस है इसे भी लॉस बोला जाए। नहीं, इसे क्यों नहीं कहेंगे? आपकी कॉस्ट प्राइस क्या थी बच्चों? ट्वेंटी फाइव, और सेलिंग प्राइस क्या हो गई? थर्टी। तो कॉस्ट प्राइस कम नहीं है ना, इसलिए लॉस नहीं होगा। वो इकोनॉमिक्स की भाषा में लॉस हो सकता है, बट अकाउंट्स की भाषा में लॉस नहीं हो सकता। Subject to subject things keep on changing. समझ में आया कि नहीं आया? अगर बोले एक बच्चा क्लास में लेट हो गया, रोना पिटना चालू, अरे वो वाला लेट नहीं हुआ है, देर से आने वाला लेट हुआ है। Is that understood और नॉट? तो लेट के मल्टीपल मीनिंग्स होते हैं बच्चों, समझ गए भव्य जी? समझ गए?
Yes sir.
चलिए, सृष्टि जी समझ गई?
Yes sir.
चलिए, बाकी लोग जो हॉट सीट पे बैठे हैं वो भी समझ गए। चलिए भाई चलते हैं आगे बच्चों। एक लाख बीस हजार रुपए का रेवेन्यू था और आपका खर्चा हो गया बच्चों एक लाख बीस हजार। कितने रुपए का लॉस हुआ? ट्वेंटी थाउजेंड का। Your cost is more and your revenue is less. समझ में आ गई बात? पक्का? कोई क्वेरी इस पे किसी की? कंफर्म? चलिए बच्चों, सबसे धमाकेदार और लगभग आखिरी के टर्म्स हैं चिल्ड्रन, बिलोंगिंग्स एंड ऑब्लिगेशन। इसके लिए मैं चाहता हूं कि आप अपनी कॉपी में कॉम्पोजिशन तैयार करें बच्चों, कॉम्पोजिशन तैयार करें। मैं कुछ लिखने वाला हूं। रेडी एवरीबॉडी? चलिए, एक केस स्टडी टाइप अप्रोच होगी समझाने के लिए बच्चों। I hope so everybody is possessing the copy. जिनके पास नहीं है शीट के लास्ट पेज पे लिख लें, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, आप ही की शीट है।
चलिए, क्या है ये? स्ट्रक्चर। किस चीज का स्ट्रक्चर है सर ये? बिजनेस का। बिजनेस का नाम क्या है? बिजनेस का नाम है हम सब एंटरप्राइजेस। क्या नाम है चलन? हम सब एंटरप्राइजेस। और मिस्टर हम सब जो थे उन्होंने कुछ पैसे लगाए थे और इस बिजनेस को स्टार्ट किया था। बचपन में कुछ खाता नहीं था मोमोज के अलावा, शादी के बाद बीवी ने भी खाना देना बंद कर दिया, इसीलिए बेचारा सीखिया पहलवान हो गया है। बट कैसी भी परिस्थिति आए रहता बहुत खुश था बेचारा, क्योंकि इसके अलावा इसके पास सो कॉल्ड कुछ ऑप्शन था नहीं। टांगे वापस सिकुड़ी जा रही हैं, हाथ फैले जा रहे हैं। कौन बनेगा करोड़पति खेलने गया था। आखिरी क्वेश्चन जब आया सात करोड़ रुपए का तो मेरे को फोन किया, सर ये सवाल का जवाब दे दीजिए। मैंने कहा पहले तुम फीस दो तब जवाब दूंगा। कह रहे सर बिल्कुल दे दूंगा सर, जान ना निकालिए सर, परेशान हो तो ये। मैंने कहा चलो ठीक है। डुप्लीकेट केबीसी, चाइनीज केबीसी में गया था बच्चों, तो इसको बोला गया सात करोड़ तुम्हें मिलेगा, बट दस लाख ही पकड़ा दिया गया। चाइनीज केबीसी था ना, अमिताभ बच्चन की आंखें भी ऐसी हो गई थी पतली पतली। ओके, तो अब जब ये चाइनीज केबीसी में गया खेलने तो इसको पैसे मिले, और जब जीत के आया तो कह रहे सर क्या करें इस पैसे का। मैंने कहा क्या करो भाई, बिजनेस में लगा दो, इससे अच्छी कोई अपॉर्चुनिटी है नहीं। तो इस इंसान ने बच्चों बिजनेस में कितने पैसे लगा दिए? टेन लाख रुपीस। कितने लगा दिए? टेन लाख। और इस टेन लाख को जिस फॉर्म में लगाया गया है वो फॉर्म क्या है? Leather, cotton, silk, nylon, polyester, plastic, steel, aluminium, copper. Sir commerce पढ़े कहाँ फिजिक्स में जा रहे हैं सर, इतनी मुश्किल से तो छोड़ के आए उसको। समझ में आ गया, डाइवोर्स हुआ है सर, आप फिर उसी घर में घुसे रहे हैं। किस फॉर्म में लगाया? कैश। और इस पर्सन का नाम था मिस्टर हम सब। बट अब बिजनेस में बच्चों आप इसे किस नाम से पहचानेंगे? कैपिटल। तो जैसे आप स्कूल में स्टूडेंट हैं, एयरप्लेन के अंदर आप पैसेंजर हैं, डॉक्टर की क्लिनिक में आप जमा होने गए, मतलब एडमिट होने गए, तो आप पेशेंट हैं, समझ में आ गया। क्लासरूम में या सर्कस में आप ऑडियंस हैं और मैं रिंग मास्टर हूं, समझ में आ गया। एक बिजनेसमैन ने इतना पैसा लगा दिया, कितने पैसे लगाए? टेन लाख। अब सोचा गया कि भाई बिजनेस किस चीज का करें, तो इसने सोचा कि बिजनेस तो किसी भी चीज का हो सकता है, बट पहले हमको एक so called size of the business बड़ा करना पड़ेगा। तो इसने बच्चों दस लाख रुपए जब बिजनेस में लगाए, उसमें से दो लाख रुपए का एयर कंडीशनर खरीद लिया। कितने का?
एसी खरीद लिया। पानी एकदम नाली का आता था इसके मोहल्ले में, तो आरओ वाटर प्यूरिफायर, वैसे नाली वाला पी जाता अच्छा ही रहता, कोविड ना होता इसको कम से कम इम्यूनिटी मजबूत होती। उसके बाद इसने बच्चों पाँच लाख रुपए के गुड्स खरीद लिए। क्या किए? उसके बाद सोच रहा है कि कस्टमर हमारी शॉप तक अच्छे तरीके से पहुँच जाए, तो एक लाख रुपए की एक कार खरीद ली। पाँच छह सात आठ नौ लाख रुपए इसके लग चुके हैं। क्या कस्टमर जमीन पे बैठेंगे बच्चों? नो। तो अस्सी हजार रुपए का फर्नीचर ले लिया, दरी तो बिछाएगा नहीं। How much cash is left with him? Twenty thousand rupees. यहाँ तक किसी को भी कुछ समझने की समस्या बच्चों? पक्का? ध्यान से मेरी बात सुनिएगा जो मैं बोलने जा रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है children. AC is the belonging of this ex Hum Sab enterprises, yes और no? RO water purifier is the belonging of Hum Sab enterprises, yes और no? Goods are the belonging of Hum Sab enterprises, yes और no? Car is the belonging of Hum Sab enterprises, yes और no? Furniture is the belonging of Hum Sab enterprises, yes और no? Cash is the belonging of Hum Sab enterprises, yes और नो?
No.
No.
Because वो मिस्टर हम सबका है।
ये तो सभी कुछ मिस्टर हम सबका है, हमारा तो कुछ है ही नहीं। हम तो खाली हाथ आए थे, खाली हाथ जाएँगे।
तो उसमें कोई इन्वेस्टेड नहीं।
हम तो खाली हाथ आए थे, हम खाली हाथ जाएँगे, यस और नो? खाली हाथ आए थे, एक इंसान लाया था, चार पहुंचाएँगे वापस। पंच तत्व में विलीन होना इसी को बोलते होंगे शायद। एक लाया था, चार ले जाएँगे। ये एसी किसके पैसे से आया? मिस्टर हम सब। आरओ भी किसके पैसे से आया? हम सब। गुड्स भी किसके पैसे से आए? हम सब। कार फर्नीचर भी किसके पैसे से आया? हम सब। कैश भी किसके पैसे से आया? हम सब। है तो सभी हम सब का, हमारा ही क्या, हम तो खाली हाथ आए थे और चार पहुँचा देंगे वापसी में। राम राम सत्य है, बाकी सब इनके जाने के बाद मस्त है। समझ में आया कि नहीं है बच्चों? है तो सभी कुछ हम सबका। ये सारी की सारी चीजें कहाँ पे इन्वेस्टेड हैं? बाय मिस्टर हम सब मनी बिजनेस। समझ में आ गया? तो जैसे गवर्नमेंट एरिया सेटअप करती है, लोग वहाँ पे घर वर बनाते हैं, तो मिस्टर हम सबने चाइनीज केबीसी में पार्टिसिपेट करके कितने पैसे बिजनेस में लगाए? दस लाख। और उसी दस लाख का डाइवर्सिफिकेशन क्या हुआ? Car, furniture, RO, air conditioner की बहुत चिंता लोगों को, गर्मी लग रही है ना सर, और बचा हुआ गुड्स और कैश सब किसने लगाया? मिस्टर। बट है कहाँ पे सब कुछ? समझ में आ गया? शरीर अलग होता है और आत्मा अलग, डरने की जरूरत नहीं, कोई भूत प्रेत नहीं आएगा। तो बिजनेस में ये सारी चीजों का कंट्रीब्यूशन किसने किया? हम सबने। तो there are बच्चों टू आइडेंटिटीज, एक बिजनेस है और दूसरा बिजनेसमैन है। तो सभी कुछ इनडायरेक्टली किसका? मिस्टर हम सबका। बट कहाँ पे इन्वेस्टेड है बच्चों?
उसके बिजनेस में। ये बात समझ में आ गई? ये बात समझ में आ गई? तो अगर आपने रिलायंस जियो का फोन लिया हुआ है सिम कार्ड और नेटवर्क नहीं आ रहा, कंप्लेन लिखाने गए, क्या बोलेंगे? बुलाओ मुकेश अंबानी को जरा, मेरे को उसी से बात करनी है, उन्हीं का सारा बिजनेस है। अरे उनका तो है, बट क्या आप सीधे मुकेश अंबानी से बात करेंगे? <coughs> बिल्कुल नहीं। अगर आपकी प्रिंसिपल स्कूल से रिटायर हो जाती हैं, कल से आप भी स्कूल नहीं जाएँगे, स्कूल बंद हो गया, प्रिंसिपल कहीं, अरे रिटायर हुई है, कल को कोई दूसरा आएगा। Is that clear? तो हमको बच्चों स्कूल से मतलब है या स्कूल के प्रिंसिपल से मतलब है? कुछ बच्चे कहेंगे सर मतलब तो किसी से नहीं है, बट आप कहते हैं तो चलिए मतलब रख ही लेते हैं। किससे मतलब है? स्कूल से। तो हमको स्कूल से मतलब है, प्रिंसिपल से उतना मतलब नहीं है। समझ में आ गया? तो ये सारी चीजें बिलोंग्स टू हुम है चिल्ड्रन? मिस्टर हम सब। समझ में आ गया? समझ में आ गया? झटपट इसको कॉपीफाई कर लें बच्चों। एग्जाम्पल में देख के बताइए बच्चों, what amount of goods do we have? Goods, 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 5 lakh. अगर मैं आपसे पूछूँ कि इन गुड्स का आप अचार डालेंगे तो आपका जवाब क्या होगा? नो सर, अचार तो आम का डलता है, नींबू का डलता है। इसमें से आपने रुपीस 4 लाख के गुड्स निकाले, कितने के? और इन गुड्स को आपने सो कॉल्ड बेच दिया। सर कितने रुपए में बेच दिया? प्रॉफिट का जमाना है भाई। आपने इन्हें कस्टमर को चिपकाया four lakh eighty thousand rupees में। कितने में चिपकाया बच्चों? Four lakh eighty thousand rupees में। 4 लाख और फोर लाख एट्टी थाउजेंड का जो डिफरेंस होगा इसे क्या बोलेंगे बच्चों? इसे क्या बोलेंगे children? This will be called as profit. And what is your profit है? 80,000। यहां तक समझने में कोई समस्या? Very good. आपका ये जो कस्टमर था ये कह रहा है मैं गरीब हूं, मेरे पास पूरे पैसे नहीं है, थोड़े से पैसे आज ले लो, बाकी पैसे मैं बाद में दे दूंगा। आपने कहा कितने पैसे दोगे? He said कि 3 लाख रुपीस ले लो, रिमेनिंग का 180 I will pay later, remaining 180 I will pay later. तो इसने आपको 3 लाख रुपए कैश झटपट दे दिया। और आपके पास कितना कैश पहले से पड़ा था बच्चों? 20,000। तो अब आपके पास चिल्ड्रन टोटल कितना कैश हो गया? आंसर Three lakh twenty thousand rupees आपके पास टोटल कैश इस समय पड़ा हुआ है। किसी को यहाँ तक समझने में प्रॉब्लम? पक्का? तो कैश की वैल्यू क्या आ गई बच्चों? Three lakh twenty thousand. Done this much? कितने पैसे इससे अभी भी लेने बाकी हैं? वन एटी। इसने पैसे नहीं दिए। हर वो कस्टमर जो क्रेडिट पे हमसे सामान खरीदता है, हम उसे क्या बोलते हैं? दलिद्दर। हाँ, दलिद्दर ही बोलते हैं सर। द से दलिद्दर, द से डेटर। क्या बोलते हैं इसको? Debtor. Very good. Any confusion children? Any confusion? समझ में आ गया सबको? चलिए, तो इसको क्या बोलेंगे बच्चों? डेटर बोलेंगे। क्या बोलेंगे? Debtor. Logic understood well? Logic understood well children? चलिए वंस मोर, एक बार फिर से हो जाए दो दो हाथ। AC RO belongs to whom? AC RO क्या मतलब? आरओ में ठंडा पानी निकलता है सर। बिलोंग्स टू हम सब एंटरप्राइजेस। कितने रुपए कैश हमारे पास अब पड़ा है बच्चों? 320। किसको बिलोंग कर रहा है? हम सबको। Furniture car belongs to whom? हम। इतना समझ में आ गया? अभी तक के लिटरेचर में अगर मैं आपसे जवाब मांगू, फाइव लाख के गुड्स खरीदे थे, उसमें से कितने के गुड्स निकाले? फोर लाख के, और बेच दिए। क्या बच्चों सारे फाइव लाख के गुड्स बिक गए? नो। कितने रुपए के गुड्स अभी भी आस में हैं, हम भी बिकेंगे, हमारे भी हाथ पीले होंगे, कोई हमें खरीदने आएगा। वन लाख। इस वन लाख रुपीस के गुड्स को आपको अभी बेचना है, बट आपने अभी बेचा नहीं, तो इसे क्या बोलेंगे? स्टॉक। इसे बोलेंगे स्टॉक। एक्सेलेंट जवाब चल रहा है। चलिए, तो people understood what is debtors, what is the amount of cash, is that understood? चलें आगे बच्चों। बिजनेसमैन चाह रहा है कि हम बिजनेस में एक मशीन लगा लें, किस चीज की? पॉलिथीन बैग बनाने की। किसकी? पॉलिथीन बैग बनाने की। बिजनेस को एक्सपैंड करने की बातें हो रही हैं और पॉलिथीन बैग बनाने की मशीन लगानी है, बट पैसे तो है नहीं, पैसे सिर्फ तीन लाख बीस हजार रुपए हैं और जो मशीन आएगी वो बड़ी कॉस्टली है। तो क्या करें? आत्महत्या कर लें जाके, पुनर्जन्म की चिंता करें कि अडानी अंबानी के परिवार में पैदा होंगे तब बिजनेस करेंगे? नो। हम मिले मिस्टर पन्नी से। किससे मिले? मिस्टर पन्नी से। खोपड़े में बात गई। मिस्टर पन्नी कह रहा है हमसे मशीन ले लो, plant and machinery, rupee six lakh की, और लगाओ अपनी फैक्ट्री में, हौले हौले धीरे धीरे पैसे हमको देते रहना। We said अरे बहुत बढ़िया आदमी हो तुम तो, भगवान करे तुम सौ साल जियो, मन से मनाने कल मर जाए, बट मुँह ऐसा नहीं बोलते किसी के। Is that clear?
अब मशीन के लिए सो कॉल्ड कुछ हमें और अटैचमेंट्स भी चाहिए थे, जहाँ पे मशीन लगेगी, इंस्टॉल होगी, तभी वो चल पाएगी। और मशीन की पावर सप्लाई के लिए एक बड़ा जनरेटर भी खरीदना पड़ेगा। तो आपने मिस्टर जन्नी से खरीद लिया एक generator, don't call it as जंगलेटर, और जनरेटर था चिल्ड्रन दो लाख चालीस हजार रुपए का। Is that clear? Generator को इंस्टॉल कराने के लिए आपको एक प्लेटफॉर्म सीमेंटेड बनवाना था जिसके ऊपर आप जनरेटर रखें ध्यान से, नहीं तो जनरेटर ठीक से काम करेगा नहीं। तो सो कॉल्ड जनरेटर के प्लेटफॉर्म के बनवाने के लिए एक बिल्डर से आपने कांटेक्ट किया और बिल्डर का नाम क्या था? बिल्लू। मिस्टर बिल्लू कह रहे हैं मैं कंस्ट्रक्शन तो करवा दूँगा प्लिंथ का, ये हमारी सो कॉल्ड एक बिल्डिंग का पार्ट होगा और इसकी जो कॉस्ट आएगी वो आएगी लगभग साठ हजार रुपए। We said no problem, हम आपको पेमेंट कर देंगे, आज वक्त थोड़ा खराब चल रहा है, भविष्य में पैसा आपको दे दिया जाएगा। तो ये सारी चीजें बच्चों अल्टीमेटली हमारे बिजनेस में आ गई, यस और नो। तो बिल्डिंग इस समय किसके पास है? हमारे पास। जनरेटर भी किसके पास है बच्चों? हमारे पास। पापा एंड मम्मी भी किसके पास है? प्लांट एंड मशीनरी मतलब किसके पास है? हमारे पास। बट क्या हमने इन लोगों को पेमेंट कर दिया? How much money we are suppose to pay to mister Panni? Six lakh. Mister Janni two forty and mister Billu, समझ में आ गया? तो हमारे लिए मिस्टर पन्नी, मिस्टर जन्नी और मिस्टर बिल्लू एक बोझ है या नहीं? एक बोझ है। वेरी गुड, एक्सेलेंट जवाब। तो ये है हमारे ऊपर एक बोझ। क्या करें, मरवा दें इनको सुपारी देकर? आंसर बच्चों, मरवा दें? अरे नहीं sir, they are an obligation, they are an obligation. समझ में आ गया? तो अब जो जो चीजें बिलोंगिंग है, I repeat, जो जो चीजें बिलोंगिंग है, हमें बड़ी प्यारी हैं, हम उन पे अपना प्यार बरसाएँगे। रेडी एवरीबॉडी? तो बच्चों AC is our belonging, yes और no? RO water purifier is our belonging, yes और no? Car is our belonging, yes और no? Furniture is our belonging, yes और no? Cash three lakh twenty thousand is our belonging, yes और नो? जिन्होंने खाना नहीं खाया कोशिश करें आवाज निकलेगी, और नहीं तो वो जो बाँस नहीं होता गले में डालने, शायद आवाज उससे निकले। ये जो एक लाख का सामान बचा ये भी हमारी बिलोंगिंग है। और ये जो दलिद्दर से पैसा लेना है, क्या ये पड़ोसी देगा जाके? ये भी किसका है? हमारा है, बट पड़ा उसके पास है, नहीं देगा तो और पड़ेगी उसको। प्लांट किसकी बिलोंगिंग है बच्चों?
पन्नी की थी, है किसकी? हमारी। जनरेटर किसके ऑफिस में पड़ा है? हमारे पास। और बिल्डिंग में वो प्लेटफॉर्म भी किसने बनाया था? सब हमने बनाया था। ये सारी चीजें हमारी बिलोंगिंग है। जो हमारी बिलोंगिंग होती है बच्चों, हम जिस चीज को ओन करते हैं बिजनेस की भाषा में चिल्ड्रन, हम उसे क्या बोलते हैं? एसेट। एसेट नहीं, एसेट। एसेट बोलेंगे तो लोग मेरे को एस बोलेंगे। It is asset not asset. Asset नहीं है, एसेट बोलेंगे दांत खिंच जाएगा, बत्ती सी बाहर आ जाएगी। It's asset not asset. समझ में आ गई बात? किसको पैसा देना है? पन्नी को, जन्नी को, बिल्लू को। सर क्वेश्चन मार्क काहे लगाया? मन कर रहा है ना दे, बट देना तो पड़ेगा ही पड़ेगा। तो हमारी जिम्मेदारियां कौन कौन है बच्चों? पन्नी, जन्नी, बिल्लू। तो all these are obligations, we owe money to them. We मतलब हम सब एंटरप्राइजेस। तो आपको एक बात एकदम भली भांति समझ में आ गई, हर वो पर्टिकुलर चीज से चीज नहीं, हर वो पर्टिकुलर चीज and human beings, and human beings जिनसे आपको वसूलने हैं पैसे, जो आपकी हैं, they all are your assets. Is that clear? All those organizations and persons जिन्हें आपने पैसे देने हैं, वो आपके लिए क्या है बच्चों? लायबिलिटी। अगर ये कंबाइंड अप्रोच मैंने ना ली होती ना, तो क्लास के बाद पता है आप क्या सोचते? Sir plant and machinery liability है, कार असेट है। सर जनरेटर लायबिलिटी है, फर्नीचर असेट है। सर बिल्डिंग लायबिलिटी है और आरओ और एसी असेट है। No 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 no, anything that belongs to us, that belongs to us. Is that clear? Us का मतलब हम नहीं, हमारा बिजनेस। तो जो हमें बिलोंग करता है बच्चों, वो हमारी एसेट होती है। हमारे बिजनेस ने जिन लोगों से उधार लिया है, जिनको पैसे वापस करने हैं, they are the liability. तो हमेशा याद रखिएगा, लायबिलिटी सिर्फ कोई इंसान हो सकता है, सिर्फ कोई ऑर्गेनाइजेशन हो सकता है, कोई सामान या कोई चीज लायबिलिटी नहीं हो सकती। Is that clear? पांच करोड़ रुपए की फुल्की पानी पूरी पैक करा के ले आए, क्यों सर? पड़ोस वाले अंकल निपटे, खुशी पूरे मोहल्ले में बंटवानी है। चाट वाले को अभी आपने पैसा नहीं दिया, चाट वाला is your liability, चाट वाला is your liability. और फुल्की का जो स्टॉक है वो एसेट है। स्कूल की ड्रेस ले आए, अंकल से बोल रहे पहन के जाएँगे, अगर पनिशमेंट नहीं मिली, लोगों ने तारीफ़ की तो अगले जन्म में पैसा दे देंगे आपको। समझ में आ गया? एल्स मोह माया में कुछ नहीं रखा, सब त्याग दीजिए। ज़्यादा है तो सर को दे दीजिए। तो वो अंकल जिनको आपने पैसे देने हैं, वो कौन है? लाइबिलिटी आपने बगल वाले अंकल के घर से कटिया लगा ली इंटरनेट पे। आपके अंकल ने बोला, दो सौ रुपए का प्लान है, सौ तू दे दे, सौ मैं दे दूँगा। आपने कटिया तो लगाई है, बट अभी पैसा नहीं दिया। पड़ोसी is your liability समझ में आ गया? समझ में आ गया? पड़ोस की आंटी आपको बुला के ले गई अपने घर, क्योंकि आपकी शक्ल देखने में बड़ी खूंखार टाइप की थी। समझ बड़े डरावने टाइप के भूत प्रेत चुड़ैल लगते थे अपने बच्चों को डरवाने के लिए। आपने कहा, पंद्रह मिनट के लिए आऊँगा, डराऊँगा, दो हज़ार लूँगा। उन्होंने कहा, ठीक है, कोई बात नहीं। आप पंद्रह मिनट डराए और आपने कहा, आंटी, विंटर ऑफ़र चल रहा है, पाँच मिनट एक्स्ट्रा डराऊँगा मैं। बीस मिनट डराने का दो हज़ार रुपए। बीस मिनट डराने का दो हज़ार। आंटी ने आपको दो हज़ार रुपए अभी नहीं दिए। आप आंटी के लिए कौन हो गए? लाइबिलिटी। आंटी ने दो हज़ार की बजाय तीन हज़ार दे दिया। आपने कहा, ज़्यादा दे दिया, बाकी रख लो, अगली बार डराने आना हिसाब बराबर कर लेंगे। जब तक आप आंटी के पैसे वापस नहीं कर देते who is aunty for you liability. समझ में आई बात कि नहीं आई बात? पक्का? संडे को गए हेयर सलून, चुड़ैल की तरह एकदम बाल बढ़े हुए थे। पापा ने कहा, बाल काट लो, नहीं तो यही बाल पकड़ो, ऐसे गोल गोल घुमाऊँगा एकदम। आपने कहा अच्छा। सलून गए, पच्चीस रुपए आपने दिए। सलून वाला कह रहा है, पचास रुपए हेयर कटिंग के। आपने कहा, मेरे पास तो पच्चीस ही हैं, इधर इधर से काट दो, बीच से रहने दो। समझ में आ गया? आपने कहा, नहीं, बाल पूरा काट दो तो स्कूल में सारे सूद देंगे हमको कायदे से। तो आपने बाल तो पूरे कटा लिए, पचास रुपए वाले, पच्चीस रुपए आपने दे दिए, और कितने देने हैं? सलून वाले uncle is your liability. Tenth का रिज़ल्ट आने वाला है, पता लग गया। मंदिर, मस्जिद, चर्च, गुरुद्वारे, हर जगह सेटिंग मज़बूत लगा दी अपनी। हर जगह प्रॉमिस किया, इक्कीस इक्कीस सौ देंगे, बढ़िया नंबर आ गया तो। नंबर तो आ गए अच्छे, इक्कीस सौ, आपने इक्कीस रुपए तक नहीं दिया अभी। तो सारी संस्थाएँ आपके लिए क्या है? लाइबिलिटी। हनुमान जी कह रहे पकड़ लो जरा इसको, पैसा नहीं दिया नालायक अभी तक। तो बच्चों, लाइबिलिटी शब्द और असेट शब्द का मतलब कुछ कुछ होता है, कुछ कुछ समझ में आया। एक और एग्जाम्पल, बिजली का बिल आ गया, आपकी नौकरानी थी बिजली, आपने उसको जाके जमा कर देना, उसको ओटीटी प्लेटफॉर्म में नौकरी मिल गई है, शोले टू आ रही है, वो बसंती थ्री बनी है, वो चली गई बट उसने पैसा आज तक नहीं जमा किया बिजली के बिल का। इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आपके लिए कौन है बच्चों? लाइबिलिटी। मोहल्ले में बैग की दुकान थी, सेशन स्टार्ट हुआ, उधार में बैग खरीद के ले आए। Bag is your asset, asset नहीं asset, that shopkeeper is your liability. समझ में आई बात की नहीं? साइकिल से स्कूल जा रहे थे, हवा कम थी, सोचा पाँच रुपए की हवा डलवा लें, हवा डलवाई, एक रुपए दुकानदार को दे दिया, और कितना देना है? चार रुपए। Cycle is your सर हवा क्या है? हवा तो सर्विस है, वो इन दोनों में से कुछ भी नहीं है। Shopkeeper is your liability. समझ में आ गया? नहीं समझ में आया? क्लियरली अंडरस्टूड? क्लियरली अंडरस्टूड? पक्का? एक और एग्जाम्पल, क्रेडिट कार्ड डन से स्वाइप किया और सफेद कुर्ता पजामा खरीद लिया। मैंने पूछा क्यों खरीदा? सर एक हमारे टीचर थे, बहुत बीमार चल रहे हैं, कभी भी सर खबर आ सकती है। अरे तो उसी दिन खरीद लेते सर, उस दिन तो सब लोग जाएँगे ना, डिमांड ज्यादा होगी, सप्लाई कम, इन्फ्लेशन का शिकार, तो आज ही खरीद लिए। बैंक वाले कह रहे हैं एक महीने के अंदर इक्कीस हजार रुपए दे देना जो सफेद कुर्ता पजामा खरीदे हो, अभी तक आपने पेमेंट नहीं किया। कुर्ता पैजामा is your, खास मौकों पे निकालते हैं, समझ में आ गया। और bank is your liability. Sir वो दुकानदार लाइबिलिटी नहीं होगा जिससे कुर्ता पजामा खरीदी है? नहीं, क्योंकि दुकानदार को तो कल सुबह बैंक पेमेंट कर देगा, आप बैंक को एक महीने के बाद पेमेंट करते हैं। समझ में आई बात? तो कोई भी चीज जो हमारे बिजनेस को बच्चों बिलोंग करती है, जो हमारा बिजनेस ओन करता है, क्या बोलते हैं उसे? एसेट, हिंदी में जायदाद। जिस भी इंसान को हमारे बिजनेस ने पेमेंट करना है, all those organizations and institutions are what? Liability. याद रखिएगा, लायबिलिटी कोई चीज नहीं हो सकती हमेशा, लायबिलिटी कोई ना कोई पर्सन या ऑर्गेनाइजेशन ही होगा। अभी लखनऊ में आज मैच है शायद, स्टेडियम देखा है आपने? मेरा ही है, समझना क्या? मैंने उस स्टेडियम में आपको मैच देखने की परमिशन दी, एक करोड़ रुपए का टिकट था, आपने कहा दे देंगे, मरे नहीं जा रहे हैं, भिखारी की तरह हर बार मैसेज कर दें due due due, is that clear? मैंने कहा अच्छा ठीक है, जब तक आप मुझे पैसे दे नहीं देते टिकट के, हम आपके हैं कौन? लायबिलिटी या अंग्रेजी में ऑब्लिगेशन। समझ में आई बात? सर रोना आ रहा है सर, मम्मी ने इतनी सेवा की है सर, इतनी सेवा की है, बदले मम्मी को आज कुछ दे ही नहीं पा रहे। कोई बात नहीं, लड़के एकदम निश्चिंत रहे, शादी होगी सब दहेज में आ जाएगा। ससुर साहब ने बोला था बीएमडब्ल्यू देंगे, मर्सिडीज चिपका के चले गए। बात हुई थी डेढ़ करोड़ की गाड़ी की, दी है एक करोड़ अड़तालीस लाख वाली, कितना ससुर साहब से वसूलना है? दो लाख। तो ससुर साहब के लिए समधी साहब क्या हो गए? लायबिलिटी। आपने बच्चों शादी ब्याह कभी विजिट किया है? दुल्हन हमेशा दूल्हे के साथ बैठती है, जीवन भर दूल्हे को खिलाना पिलाना है उसको। दुल्हन दूल्हे के लिए क्या है? बार बार मैं रिपीट नहीं करूँगा, लाइबिलिटी है। ये वीडियो घर जाके मत दिखा दीजिएगा, नहीं तो मम्मी की चप्पल सीधे यहीं चली आएगी। Understood everybody? डेली अपने दोस्त को लाद के ले जाते हैं विक्रम वैताल की तरह एक्टिवा में बैठा के स्कूल। हर दिन कहता है मैं कल तेरी गाड़ी में पेट्रोल डलवा दूँगा, परसों डलवा दूँगा। सर वो थूकता तक नहीं, पेट्रोल क्या डलवाएगा? जब तक दोस्त आपको पैसे दे नहीं देता, आप दोस्त के लिए हैं कौन? लायबिलिटी। समझ में आ गया? आपने चेक किया उसके मोबाइल में आपका नंबर है कि नहीं, लायबिलिटी सिंह लिखा हुआ था। समझ में आ गया? नहीं समझ में आया? तो debtor is an asset, stock is an asset. कितना समझ में आ गया?
पन्नी ने, जन्नी ने और बिल्लू ने ये सामान बच्चों उधार में हमको दिया हुआ है। यस और नो? जो लोग हमारे बिजनेस को उधार देते हैं बच्चों, हम उन्हें क्या बोलते हैं? क्रेडिटर्स। क्या बोलते हैं? क्रेडिटर। तो creditor is a liability, debtor is an asset. अब दिमाग की चक्री घूमेगी और आप सोचेंगे सर डेटर और एसेट में फर्क क्या होता है, सर क्रेडिटर और लायबिलिटी में फर्क क्या होता है? This is mango and these are fruits, this is apple and these are fruits. समझ में आया? This is cauliflower and this is vegetable, this is chair and this is furniture, this is ball point pen and this is stationery, this is pilot pen and this is stationery. समझ गए? क्रेडिटर, डेटर, स्टॉक आइटम्स हैं और ये उनके ग्रुप्स हैं। क्या है? ग्रुप्स हैं। बात समझे? This is T shirt and this is garments, this is so called Bella Vita deodorant and this is perfumes. अभी भी नहीं समझे? This is कंटाप एंड this is सुताई, this is lathi and this is मारना पीटना। तो असेट और लायबिलिटी ग्रुप है, स्टॉक, डेटर, क्रेडिटर, फ्रेटर वगैरह वगैरह उसके अंदर आने वाले आइटम्स। This is पापा, this is parents, this is mummy, this is parents, this is aunty, this is kitty party, this is Hanuman ji, this is देवता, this is Lakshman ji, Shiv ji and this is भगवान जी। समझ में आई बात या बिल्कुल भी नहीं आई बात? पक्का? This is boy, human beings, girl, human beings, girl भी ह्यूमन बींग्स, और क्या समझ में आ गया? हाँ, जैसे आप पढ़ते हैं so called common noun and proper noun. मैंने पहले ही दिन बोला था अंग्रेजी है भाई, अब ज्यादा मैं अंग्रेजी की क्लास में जाना नहीं चाहता, थोड़ा मेरा अंग्रेजी से भी छत्तीस का आंकड़ा चलता है। समझ में आ गया बच्चों? अब समझ में आया क्यों इतनी बड़ी दुकान सजाई थी आपके लिए मैंने? पक्का? पिक्चर अभी बाकी है, अभी तो इंटरवल भी नहीं हुआ है सर, अभी और समझाएँगे इसमें। वो बड़ी चाट गए सर आप, भगवान उठा कर लेता आपको। किसने पैसे लगाए थे बिजनेस में? हम सबने। कल को जब बिजनेस बंद होने की बारी आएगी, भगवान ना करे ऐसा हो, ये सारी चीजें आप बेच देंगे बच्चों, जो पैसा आएगा उससे किसको पेमेंट करेंगे? पन्नी को, एज वेल एज जन्नी एंड टन्नी बिल्लू। ये डबली बजाएँगे बैठ के, ये भी तो अपना पैसा वापस लेगा। तो बिज़नेस की जितनी ज़िम्मेदारी इनकी तरफ़ है, उतनी ही ज़िम्मेदारी इनकी तरफ़ भी है। तो ओनर भी up to a certain extent is called as what children? Liability. क्योंकि मैंने क्या बोला, बिज़नेस ने जिससे भी पैसा लिया है, पन्नी से भी उधार में जनरेटर खरीदा था, सॉरी प्लांट एंड मशीनरी, जन्नी से जनरेटर और बिल्लू से बिल्डिंग, और हम सबसे भी तो पैसा लगवाया था, तो हम सबसे भी तो उधार लिया हुआ है। तो ओनर भी बिज़नेस की लायबिलिटी होता है, क्योंकि ओनर एक अलग आइडेंटिटी माना गया है बिज़नेस में और बिज़नेस अलग। जैसे धर्म ग्रंथों में हम अलग हैं, शरीर अलग है और हमारी आत्मा बहुत गिरी हुई है सर, मतलब अलग है। Is that understood well by all children? तो आप जो भी कर रहे हैं वो आप नहीं कर रहे हैं, आपकी आत्मा कर रही है। तो सर हमारी आत्मा को ही आप डांटिएगा, इसीलिए मैं जब डांटता हूँ तो आत्मा झंझोड़ जाती है। समझ में आया कि नहीं आया? क्लियरली अंडरस्टूड? किसी की कोई क्वेरी है तो प्लीज़ आस्क चिल्ड्रन। हाँ हाँ बोलिए।
सर मान लीजिए कोई लोन लिया और उसने नहीं नहीं पे ऑफ कर पाया और जब उसको पे ऑफ करना रहेगा तो उसको बिजनेस से करेगा अपनी।
अब आ गए। हाँ चलिए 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 चलिए, बहुत उम्दा सवाल। मिस्टर, हम सबने लोन लिया बैंक जाकर, बैंक इससे पूछेगा तुम लोन ले रहे हो कि तुम्हारा बिज़नेस ले रहा है, स्पेसिफाई करना पड़ेगा। अगर आप लोन ले रहे हैं तो पैसा आपके सेविंग अकाउंट में बैंक डालेगा, समझ में आ गया? अगर आपका बिज़नेस लोन ले रहा है तो आपके करंट अकाउंट में पैसा डाला जाएगा। विजय माल्या जी ने लोन तो लिया था किंगफिशर एयरलाइंस के नाम से और उस पैसे से अपनी गाड़ियाँ खरीद ली। मेरे को भी दो चार बार गाड़ी में घुमाए हैं, मैंने मैं नहीं घूमूँगा, मैं डिक्की में बैठ गया जाके, पता लगे बैंक वाले मेरे को ही पकड़ ले, तुम भी बजा लिए, तुम पैसा दोगे इनका। बहुत समझाया मैंने उसको, माना ही नहीं। कह रहा हम बाहर जा रहे हैं, तो मैंने लात खींच के मारी तो बाहर चला गया। अगर बिज़नेस डिफॉल्ट करता है तो ये सारा सामान बिकवा के लोन वापस दिया जाएगा। पर्सनल लोन अगर लिया है, समझ में आ गया, पर्सनल लोन तो पर्सनल प्रॉपर्टी बेची जाएगी, बिज़नेस वाली नहीं बिकेगी। बट अगर लिया लोन बिज़नेस के नाम पे और पर्सनल बेनिफिट में उस पैसे को यूज़ कर लिया तो फिर ये जायदाद बिकवाई जाएँगी इनकी और इनका रहना खाना पीना सब फ्री होएगा। समझ में आ गया? क्लियरली अंडरस्टूड बाय ऑल। तो समझ में आ गया भाई एसेट और लायबिलिटी क्या होता है? पक्का? तो आपको जो मेरी क्लास में एसी नजर आता है वो मेरे बिज़नेस की असेट है। फर्नीचर भी क्या है? असेट है। सो कॉल्ड पंखा भी क्या है? असेट है। ट्यूबलाइट भी क्या है? असेट है। डिजिटल स्क्रीन भी क्या है? असेट है। और लैपटॉप भी क्या है? असेट है। समझ में आ गया? लैपटॉप लिया हुआ है प्रज्ञा जी से उधार 300 करोड़ का, अभी तक पैसा ही नहीं दिया। प्रज्ञा जी हैं कौन हमारी? लायबिलिटी। चेयर खरीदी थी रमित जी एंड ऋषभ जी एंटरप्राइजेस से, पैसा दिया ही नहीं है। ये लोग भी क्या है हमारे? समझ में आ गया? नहीं समझ में आया? धैर्य भाई ने बहुत धैर्य रखा हुआ है, एसी उन्हीं के स्टोर से लिया गया था, सोचा दूसरी दुकान से ले लें, बट दुकानदार हमेशा लेट आता था, दुकान बंद रहती थी उसकी।
नहीं तो खन्ना भैया एसी से भी ले सकते थे। तो अभी इनको पैसे नहीं दिए तो ये कौन है बच्चों? लाइबिलिटी। Is that understood? तो पूरी पिक्चर समझ में आ गई? चलिए बढ़िया लगा हो तो लाइक वाइक कर दीजिएगा वीडियो पे। छापो फाइव क्विकली चिल्ड्रन। तो बच्चों बातें सामने आ गई। Anything that a business owns, cash, furniture, stock, papa and mummy, plant and machinery, Lallu and Ballu, land and building, ये सब क्या है बच्चों हमारी Assets है। आप में से काफी बच्चे ऐसे होंगे जिनके पापा मम्मी के पास एक एयरप्लेन होगा। Got it clear? मान लीजिए आपने नीता अंबानी की तरह फैल्कन 200 एक प्लेन खरीदा साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए का। मुकेश अंबानी जी मेरे बर्थडे पे गिफ्ट करने आए थे इस बार। मैंने कहा I do not have parking space, thank you for the hospitality. समझ में आ गया? अब जब तक मैं उनसे प्लेन ले नहीं लेता, वो बेचारे सुबह शाम चक्कर काट रहे हैं, तो वो मेरे को क्या बोलेंगे? समझ, उनके बच्चों को पढ़ाया था ना, असल में फीस नहीं ली थी, तो कहने सर प्लेन ले लीजिए। समझ में आ गया बात? समझ में आ गया बात? तो आपके पापा ने भी मम्मी को बर्थडे पे प्लेन गिफ्ट किया, three point sorry three hundred forty nine crore rupees तो कंपनी को पे कर दिया। कितने पैसे अभी भी पापा ने देने हैं एयरप्लेन कंपनी को? वन करोड़। जब तक पैसे दे नहीं देते वो हमारे हैं कौन? Liability. Got it clear? Anything which gives us financial benefit. Sir cash कैसा बेनिफिट देगा? सामान खरीदेंगे, बेचेंगे, प्रॉफिट होगा। फर्नीचर कस्टमर बैठेगा, डील एग्जीक्यूट करेंगे। स्टॉक मार्केट में बेचेंगे प्रॉफिट पे। Plant and machinery goods produce होंगे। बिल्डिंग के अंदर आपका ऑफिस है तो उसमें स्ट्रेटजीज बनेंगी कैसे बिजनेस करना है। Is that understood? आज भी एग्जिस्ट कर रही है एज वेल एज भटूरे, छोले भटूरे, फ्यूचर में भी एग्जिस्ट करेगी। आपको किसी से पैसे लेने हैं, ये कॉन्सेप्ट क्या है बच्चों? डेटर। तो अब यहाँ पे बातें याद रखनी है। पोपट, क्या याद रखना है? पोपट। कोई पर्सन, कोई ऑर्गेनाइजेशन, कोई प्लेस और कोई चीज। सर चीज स्प्रेड, अरे ना भैया, कोई चीज थिंग आपकी असेट हो सकती है। सर पर्सन कैसे? Take the example of debtor. Sir organisation कैसे? आपने इंडियन एयरफोर्स का नाम सुना है बच्चों? मान लीजिए इंडियन एयरफोर्स वालों ने मेरे को अपने यहाँ बुला लिया और बोला सर थोड़ा सा फाइनेंस के बारे में ज्ञान दे दीजिए। मैंने कहा एक शब्द बोलने का पांच रुपए लूंगा। एक करोड़ शब्द मैंने भौंके वहां पे, कितने पैसे हो गए मेरे? पांच करोड़। जब तक वो मेरे को पैसे दे नहीं देते वो हमारे हैं कौन? डेट। ऑर्गेनाइजेशन हो गया असेट। हमने एक जमीन खरीद ली, उसके ऊपर बिल्डिंग बनवा ली, it's a place. और ऑफिस में टाइपराइटर है, ऑफिस में हमारे पास एसी है, ऑफिस में हमारे पास एक टेस्ला कार है। These all are what children? Things. तो पोपट याद रखेंगे सब लोग।
पोपट याद रखेंगे चिल्ड्रन सब लोग, पक्का? तो पर्सन, प्लेस, ऑर्गेनाइजेशन और thing could be your asset, could be your asset. समझ गए इस बात को? आते हैं लायबिलिटी पे children. Business owes something, I repeat, business owes something. Class over होने के बाद लोग कहेंगे आज सर बहुत खोपड़ी चाट गए, दिमाग के साथ साथ पेट भी खाली हो गया, या पेट के साथ साथ दिमाग भी खाली हो गया। चलो सड़े तेल के मुन्ना हलवाई के छोले भटूरे खा लेते हैं आज। सौ रुपए के छोले भटूरे खाए, जेब में देखा तो बीस रुपए थे। मुन्ना हलवाई जान पहचान का था मेरी, तो आपने मेरे नाम पे उसको बोला अस्सी रुपए कल दे देंगे, भागेंगे नहीं सर की भी फीस अभी पेंडिंग चल रही है, दे देंगे। तो Munna Halwai is what for you children? Liability. समझ में आ गया? मुन्ना हलवाई ने आपको छोला भटूरा बेचने के लिए क्या किया? फाइनेंशियल सैक्रिफाइस किया। मर गया मुन्ना हलवाई? एग्जिस्ट कर रहा है। क्या मैं कहीं पे भी छोले भटूरे का नाम यहाँ पे ले रहा हूं? मुन्ना हलवाई का नाम चल रहा है हमेशा। मुन्ना हलवाई को पैसे देने हैं या लेंगे? पैसे देने हैं। Munna Halwai is your creditor. कह रहा है हमको विश्वास ही नहीं है आपके ऊपर, लिख के दो कि तुम पैसे दोगे, तो आपने भटूरे के ऊपर लिख दिया। समझ में आ गया? तो पो, पो मतलब sir creditor is a person, it may be an organisation. Munna Halwai person है, मुन्ना हलवाई प्राइवेट लिमिटेड ऑर्गेनाइजेशन है। तो लायबिलिटी कोई इंसान हो सकता है, कोई ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है। आपने मैकडोनल्ड्स में अपनी बर्थडे पार्टी की, इक्कीस करोड़ रुपए का खर्चा आया, कितना? इक्कीस करोड़, और आपने बीस करोड़ का तो पेमेंट कर दिया। How much is still pending children? One crore. Sir क्या खाए क्या नहीं खाए ये पूछिए, टाइल तक खा गए जो लगी थी वहां पे। समझ में आ गया? तो इन that case burger और वो कॉफी और वो रईसों के बिस्किट, सॉरी लोग बिस्कुट के नाम से इसको जानते हैं, उनको कुकीज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कुकी। उसको ठोक ठोक के बनाते हैं तो ठोकी ठोकी वो ठोकी ठोकी कुकी बन जाती है। तो रईस लोग बिस्किट को, सॉरी बिस्कुट को कुकीज बोलते हैं। अब मैं बिस्किट बोलूं कुछ लोग समझ ही ना पाएंगे, इंग्लैंड में थोड़ा पढ़ रहे हैं हम लोग। तो आपने सब कुछ खाया, कुछ खाया बट पैसा भी नहीं दिया, तो burger is not your liability children, McDonald's is your liability. समझ में आ गया बच्चों? तो लायबिलिटी कैन बी पर्सन और organisation, asset could be person, organisation, place और थिंग। पोपट। समझ में आ गया? आपका एक दोस्त आत्महत्या करने जा रहा था, आपने कहा भाई ये काम ना करो, अभी एग्जाम चालू होने वाला है, मैं घाट वाट तुमको पहुंचा नहीं पाऊंगा, प्रोग्राम डिले करो। उसने प्रोग्राम डिले कर दिया और मूड चेंज हो गया, कह रहा है उबर में गाड़ी चलाऊंगा, एक कार खरीद ली, समझ में आ गया, पच्चीस लाख रुपए की। तो this car is his, Asset. पाँच लाख रुपए का कैश डाउन कर दिया और बाकी बीस लाख रुपए बैंक से लोन ले लिया। तो ये जो लोन है बैंक को आपके दोस्त के लिए क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? Liability. Car is not a liability children, I repeat, car is not a liability. तो मैंने धमाकेदार टेक्स्ट फ्रेम किया है, याद रखिएगा हमेशा what is called as पोपट। व्हाट, कभी भी कंफ्यूजन हो, person, organisation, place and thing asset हो सकता है। लाइबिलिटी हमेशा या तो कोई पर्सन होगा या तो कोई ऑर्गेनाइजेशन, कोई चीज कभी लाइबिलिटी हो ही नहीं सकती। What it clear? मैंने उधार में लैपटॉप खरीदा, लैपटॉप लाइबिलिटी नहीं हो सकता। जिस दुकान से खरीदा, that business is a liability, that business is a liability. समझे इस बात को? क्लियरली अंडरस्टूड? तो update fast children, type of assets and type of liabilities के साथ अगले लेक्चर में हमारा ये वाला टॉपिक हो जाएगा कंप्लीट। आप इन एग्जाम्पल्स को प्लीज लिख लीजिए। तो टाइप ऑफ असेट्स कौन कौन सी है बच्चों? आपने कभी बड़े बूढ़ों को जब नमस्कार किया, लड़के थोड़ा पैर वैर भी छू लेते हैं, तो घर वाले आशीर्वाद देते हैं, फूलो फलो। क्या फूल और फल हैं क्या हम? बड़े से हो जाओ, वो तो होंगे होंगे, बायोलॉजिकल प्रोसेस है। कैल्शियम की कमी होगी तो हो सकता है पुराना पनप पाए, नहीं तो बड़े हो ही जाएँगे। Is that clear? अरे कहने का मतलब है हमेशा खुश रहो, तरक्की करो, आपसे देखी जाएगी हमारी तरक्की। <laughs> समझ में आ गया? नहीं समझ में आया? आ गया ना? वेरी गुड। तो वैसे ही बच्चों कुछ असेट्स ऐसी होती हैं हमारे बिजनेस में which are long lived, which are long. हाँ सर, पड़ोस में एक अंकल रहते हैं, डेढ़ सौ साल के मरने नामन ले रहे हैं, तो उनको सर क्या बोलेंगे? आज से बोलेंगे उनको नॉन करंट असेट। क्या बोलेंगे? Non current. दो हजार तेरह अगस्त थर्टीएथ से पहले बच्चों इन लॉन्ग लिव असेट्स को बोला जाता था फिक्स्ड असेट। नया कंपनीज एक्ट बना उन्नीस सौ छप्पन के बाद और इनका नामकरण हो गया, कर्ण हो गया इनका नाम। कर्ण तो दानी था, हम तो लोभी हैं, इनका नाम हो गया non current asset. Non vegetarian asset ना बोल दीजिएगा सर, मुर्गा पकड़ के लाए हैं, नॉन वेजिटेरियन असेट है। समझ आ गया सर? महँगे लोगों की, बड़े लोगों की महँगी वाली गोभी ब्रोकली पकड़ के लाए हैं। समझ में आ गया बच्चों? सो वो चीजें जो आप कंटिन्यूड यूज के लिए बिजनेस में लेके आते हैं, ना कि बेचने के लिए। मोहल्ले के दस छोटे बच्चों को पकड़ लिया, बेचेंगे इनको सर, वो नॉन करंट असेट नहीं है। दो आंटी को पकड़ लिए, चेन से बाँध दिए, सर ये खूंटा है सर, चेन से बाँध दिए, इनके ऊपर ये सवाल बन जाएगा, होता है ना, बकरी ऐसे चल सकती है सर, मेंसुरेशन चैप्टर में पढ़ा होगा आपने। तो सर ये आंटी घर में झाड़ू पोछा बर्तन करेंगी। चलिए जोक सपाट, कोई भी ऐसी चीज आपके बिजनेस में जो लॉन्ग टर्म यूज के लिए है, जैसे मेरे बिजनेस में फर्नीचर हो गया, मेरा लैपटॉप हो गया, मेरा ये डिजिटाइजर हो गया, is that clear? ये लॉन्ग टर्म यूज के लिए है, बेचने के लिए नहीं है। तो मेरे लिए लैंड एंड बिल्डिंग क्या होगा बच्चों? नॉन करंट असेट। बट मान लीजिए कि आपके पापा रियल एस्टेट का बिजनेस करते हैं, करोड़ों की जमीनें खरीदते हैं और अरबों की जमीनें बेचते हैं, तो उनके लिए लैंड एंड बिल्डिंग क्या हेल्ड फॉर कंटिन्यूड यूज है, बेचने के लिए खरीदा है, तो उनके लिए नॉन करंट नहीं, उनके लिए क्या है? करंट असेट है। क्या है? करंट, मतलब सर छुएँगे तो करंट मारेगी, शॉर्ट लिव्ड अभी आगे आएगा। प्लांट एंड मशीनरी, सर आपके ऑफिस में एक जनरेटर है, क्या करें, उंगली डाल दो उसमें, जनरेटर है। अगर ऑफिस में जनरेटर है तो नॉन करंट है, बट अगर बिजनेस ही जनरेटर बेचने का है तो ये नॉन करंट नहीं होगा। Is that understood children? Car का शोरूम खोल लिया मैंने, सर कौन सी गाड़ियाँ बेचते हैं? मर्सिडीज, बीएमडब्ल्यू, तो these are called not as non current. But अगर हमने कार यूज करने के लिए खरीदी है, घर से ऑफिस, ऑफिस से घर, एयरपोर्ट, इतनी तो औकात नहीं कि एयरपोर्ट पे कोई आएगा, बस अड्डे भेज दिया क्लाइंट को लेने के लिए, रेलवे स्टेशन भेज दिया, तो हमारी कार क्या हो जाएगी बच्चों? Non current. Furniture again use करने के लिए है, बेचने के लिए नहीं है, क्या बोलेंगे चिल्ड्रन? नॉन करंट। तो आपने घर में एक फ्रिज लिया हुआ है, पानी ठंडा करते हैं और लोगों को बेचते हैं, तो refrigerator is what children? Non current. But अगर आपने दुकान खोल ली X Y Z refrigeration enterprises और फ्रिज खरीदते बेचते हैं आप, बड़े बड़े फ्रिज आपने रखे हुए हैं, वो अलमारी वाले भी, एक साइड कपड़ा टांगो एक साइड सामान रखो, अरे डबल डोर, दो तीन लोग खरीद के ले गए और तीन चार दिन बाद उन लोग घर में लोग कम हो गए, देखा तो फ्रिज अंदर सो रहे थे बैठ के आराम से, पैसा सोए कि परमानेंट सो गए, फिर तेरह दिन बाद हलवा पूड़ी बटा वहां पे। तो इन that case आप इसे भी नॉन करंट ही बोलेंगे क्योंकि ये बेचने के लिए खरीदा नहीं गया है। समझ में आई बात कि नहीं? समझ में आ गया पक्का? मान लीजिए चाकू खरीद लिया किसी ने, सर किस लिए? चेन स्नैचिंग का बिजनेस चालू कर दिया है। जज साहब बोलेंगे चाकू क्या करते थे? तमीज से बोलिए नॉन करंट असेट है, विश्वकर्मा पूजा पूजा करता हूं मैं इसकी। समझ में आ गया? बट अगर आपकी दुकान है ठठेरी बाजार में, चौक एरिया में चाकू छुरी की, तब क्या ये नॉन करंट होगा? तब क्या होगा ये? Current asset. Is that clear? तो आपके पापा मम्मी आपको इतने सालों से झेल रहे हैं, पाल रहे हैं, आप घर वालों के लिए क्या है? हाँ, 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 हाँ। और अगर दो चार दस बार हर सो कॉल छह महीने में घर से बाहर निकालते रहते हैं तो जाते हैं, फिर आते हैं, फिर जाते हैं, फिर आते हैं, फिर जाते हैं, फिर आते हैं, और टिके हुए हैं तो नॉन करंट। कभी कभी कुछ लोग बड़ा परेशान, जा ही नहीं रहे, भगवान बुला ही नहीं रहा है, कोई बात नहीं, नॉन करंट असेट समझ लो अपने आप को। Is that understood चलन? चलिए, जो इजिली एक साल में कैश में कन्वर्ट हो जाए, सर इसका क्या मतलब होता है? भाई पांच करोड़ की बिल्डिंग अगर कोई मेरे को सौ रुपए में देगा तो तुरंत मैं उसको पैसा दे दूंगा कि नहीं? बट क्या पांच करोड़ की बिल्डिंग को सौ रुपए में बेचेगा?
तो कोई भी चीज जो आपके बिजनेस में जनरली जल्दी ज्यादा टाइम के लिए टिकती ही नहीं है, जो रेगुलर मूवमेंट होता रहता है कैश में, इसे क्या बोलेंगे चिल्ड्रन? करंट असेट। समझ में आ गया? तो अब ये जो दो नाम हैं बच्चों, लॉन्ग लिव्ड और शॉर्ट लिव्ड, ये मैंने नहीं बनाए हैं। अगले लेक्चर में जब हम इसको खत्म करेंगे और एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे तो वहां पे मैं उसका रीजन बताऊंगा आपको, who has said कि ये लॉन्ग लिव्ड माना जाएगा यहां पे और ये शॉर्ट लिव्ड। तो लैपटॉप टीचर के लिए क्लास लेते समय लॉन्ग लिव्ड है, बट शोरूम में जिसमें वो बिक रहा है, क्या वहां के लिए भी short lived, sorry long lived होगा? वहां पे क्या होगा? शॉर्ट लिव्ड। समझ में आ गई बात? समझ में आ गई बात? डेटर 25 साल बाद पैसा देगा, दो चार महीने में दे ही जाएगा। बिल रिसीवेबल भी महीने दो महीने में पैसा दे ही जाएगा। क्या वो प्रज्ञा जी शॉर्ट लिव्ड हो गए क्या लॉन्ग लिव्ड से? अच्छा अच्छा। स्टॉक बिकेगा ही नहीं, इतना मनहूस है, बिक जाएगा। कैश तो ऑलरेडी कैश में ही कन्वर्टेड है, और बैंक जाके पैसा लाने में कितना टाइम लगेगा सर? लुटेरों थोड़ा सा कम, क्योंकि हमको पेन स्लिप भरनी पड़ेगी पैसा निकालने के लिए, उनको नहीं भरनी पड़ती है, सो, उनके लिए सुपर शॉर्ट लिव्ड हो जाएगा। तो ये सारी चीजें क्या हो जाएंगी बच्चों? करंट Assets. क्या? तो जो शॉर्ट लिव्ड है वो करंट, और जो लॉन्ग लिव्ड है वो नॉन करंट। आपके स्कूल में एक डस्टर था, समझ में आ गया? कितने दिन चलेगा ये क्लास में? सर दो तीन साल चल जाता है, बट अगर बच्चे सारे के सारे जो वहां पढ़ रहे हैं वो चंबल से पैदा होके आए थे, डाकुओं के परिवार के थे, तो सारे डस्टर लॉन्ग लिव्ड से शॉर्ट लिव्ड बन जाएंगे। चौक होती है ना, आजकल क्लासेस में वो डिजिटल बोर्ड्स लग रहे हैं, इसीलिए बच्चे चौक रोटी मल के खा जाते थे। समझ में आ गई बात? तो चौक का डिब्बा शॉर्ट लिव्ड ही होगा, चाहे वो दुकान पे पड़ा हो चाहे स्कूल के अंदर पड़ा हो, क्योंकि दुकान पे बिकने के लिए है और स्कूल में मारने के लिए, रबड़ में फंसा के फेंकने के लिए, खाने के लिए, खाने के लिए, पढ़ाने के लिए। तो it is short lived everywhere. समझ में आ गया? आपने वो डुप्लीकेट अंकल आंटी देखे कपड़े की दुकान पे टंगे रहते हैं, हाँ डमी, उसको फैशन की भाषा में मैनिक्विन्स बोलते हैं। अब स्पेलिंग ना पूछ लीजिएगा मेरे से, ओके। तो जो मैनिक्विन होता है क्या वो बेचने के लिए होता है? तो वो शॉर्ट लिव्ड हुआ कि लॉन्ग लिव्ड हुआ? सर वो डेड है, डेड कहां से लॉन्ग लिव्ड और लिव्ड है ही नहीं। वो शॉर्ट डेड है कि लॉन्ग डेड है? लॉन्ग डेड, चलिए लॉन्ग डेड ही मान लीजिए। क्या होंगे वो? नॉन करंट। और जो कपड़ा बिक रहा है शोरूम में, करंट असेट। घर में जो बेलन है वो नॉन करंट, और अगर आप ठीक से नहीं पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं तो वो भी करंट बन जाएगा। तो ऐसी हरकतें ना करें कि घर का बेलन और झाड़ू मारने वो कपड़े में धोने वाला सोटा वो सब करंट बन जाए। Let them be non current. Mummy धमकी देंगी अब आपको, मेरा अगर ये वाला वीडियो देख लेंगी, पढ़ लो नहीं तो ये जो बेलन है इसको नॉन करंट से करंट बना दूंगी। समझ में आ गई बात बच्चों?
पक्का? चलिए, तो अगले लेक्चर में आपको ये पढ़ाऊँगा बच्चों, टेंजिबल इंटेंजिबल क्या होते हैं, followed by the last liabilities के टाइप्स एंड एक्सपेंडिचर। तो अगले लेक्चर में इसका राम राम सत्य हो जाएगा, फिर आप टेस्ट के लिए तैयार हो जाएँगे। ओके, चलिए वीडियो अपलोड हो जाएगा, लाइक वाइक कर दीजिएगा।